अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to our channel Shaheen sisters. और आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोग के साथ ramzan special chicken पकौड़ा। तो आइए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 500 ग्राम chicken लिया है, ये बोनलेस chicken है। इसे हमें पीसेस में कट कर लेना है। मैंने यहाँ पे लगभग दो इंचेस के पीसेस कर लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे नमक, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। इसमें अब जाएगा काली मिर्च का पाउडर हाफ टी स्पून। अब हम इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा powder half teaspoon, chilli powder half half teaspoon, गरम मसाला का पाउडर हाफ टी स्पून से थोड़ा कम। अब डालेंगे हम इसमें चाट मसाला, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें या नहीं भी डालें। ये भी मैंने हाफ टी स्पून यूज़ किया है। वन टीस्पून हम लेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। अब हम ऐड इस कर रहे हैं इसमें एक टीस्पून सोया सॉस और साथ ही हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून रेड चिली सॉस। अब इन सब चीज़ों को थोड़ा मिक्स कर लेंगे। साथ ही अब इसमें हम ऐड करेंगे हाफ लेमन का जूस। लेमन डालने से इसमें एक टैंगी टेस्ट आता है जो कि बहुत अच्छा लगता है। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे। हाथ से मिक्स करने से chicken में ये अच्छे से एब्जॉर्ब करता है। आप चाहे तो स्पून से भी मिक्स कर सकते हैं, बट हाथ से ये देखिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसे वन आवर या टू आवर्स के लिए, आप चाहे तो पूरी रात भी रख सकते हैं मैरिनेट कर फ्रिज में। मैंने इसे टू आवर्स के लिए फ्रिज में रखा था। ये देखिए ये मैरिनेट हो चुका है। अब हम यहाँ पे ले रहे हैं मैदा। एक एक करके ये सारे पीसेस को, chicken के सारे पीसेस को हमें इस तरह से कवर अप करना है मैदे में। बिल्कुल हल्के हाथों से करना है, बहुत ज़्यादा उसे टैप करके नहीं करना। जितना वो chicken अपने ऊपर मैदे को ले सके बस उतना ही हमें लगाना है, बहुत ज़्यादा मैदा नहीं लगाना है हमें। इसी तरह से हम सारे पीसेस को मैदे से कवर कर लेंगे। ये मैंने एक एक करके एक दूसरे बर्तन में अलग-अलग करके रख लिया है। अब हम लेंगे कुछ ब्रेड क्रम्स और यहाँ मैंने लिए हैं दो अंडे। इन अंडों में हम ऐड करेंगे नमक और ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च का पाउडर और इसे अच्छे से फेंट लेंगे।
अब हम ब्रेड क्रम्स में भी थोड़ा नमक ऐड करेंगे और साथ ही इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर हाफ़ टी स्पून। आप चाहे तो यहाँ पे रेड टी, रेड चिली पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। रेड चिली का पाउडर भी हम यूज़ कर रहे हैं। याद रखिए, आप रेड चिली पाउडर या फिर ब्लैक पेपर का पाउडर दोनों में से कोई एक भी यूज़ कर सकते हैं और दोनों भी यूज़ कर सकते हैं। जिस तरह का आपको तीखा चाहिए आप उस हिसाब से इस्तेमाल करें। अब हम अंडों को फैट, फेंट लेते हैं अच्छी तरह से। ब्रेड क्रम्स भी हमारा तैयार हो गया है, अंडे भी तैयार हो गए हैं और हमने जो ये मैदे में कवर करके रखा था chicken वो भी रेडी है। अब हम एक एक करके ये chicken के पीसेस को अंडे में डालेंगे, उसे अच्छी तरह से कोट करेंगे ब्रेड क्रम्स के साथ। इसके बाद ये देखिए, आप चाहे तो फोक के हेल्प से कर सकते हैं, आप जिसमें कंफर्टेबल है आप हाथों से भी कर सकते हैं डायरेक्ट। इस तरह से पहले पीसेस को डालना है हमें अंडे में और उसके बाद ब्रेड क्रम्ब से इसे कवर कर देना है। अच्छी तरह से ये कवर होना चाहिए चारों साइड से, ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो वो अच्छी तरह से चारों साइड से कोटेड फ्राई हो, कहीं से भी वो chicken अनकोटेड ना रहे। हमें अच्छे से ब्रेड क्रम्ब से कोट करना है। ये देखिए मैंने कर लिया है चारों साइड से। इसी तरह से हम सारे ब्रेड्स को, सारे चिकन्स को कर लेंगे। ये मेरा सारा chicken कवर हो चुका है। अब हम इसे एक एक करके डीप फ्राई करेंगे। पैन मैंने तेल रख दिया था पैन में गर्म होने के लिए। ये देखिए, इसे हमें अच्छा सा एक गोल्डन डीप फ्राई करना है और ये बिल्कुल खाने के लिए रेडी होंगे चटपटे से ramzan special chicken पकौड़े। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। हम इंस्टाग्राम पे भी है, आप हमें चाहे तो वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। ये देखिए, ये अच्छे से वन साइड से कुक हो चुका है। अब हम दूसरे साइड से इसे फ्राई कर रहे हैं। हमें इसे अच्छे से गोल्डन फ्राई करना है और बिल्कुल डीप फ्राई करना है। ये देखिए, हमारा chicken पकौड़ा बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये बहुत ही क्रिस्पी दिख रहा है और खाने में भी ये इतना ही क्रिस्पी है। इसे आप चाहे तो किसी सॉस के साथ सर्व करें या ये ऐसे ही अच्छा लगता है।